नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि हम लोगों ने Jyotish Gyan के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें मैं बेसिक से लेके एडवांस astrology तक पढ़ा रहा हूँ। तो अभी बेसिक से स्टार्ट हुआ है, काफी कुछ चैप्टर्स हो गए हैं, तो उन चैप्टर्स को आप देख सकते हैं। और इसके बाद एडवांस तक ये जाएगी सीरीज। अगर आप इसको पूरे चैप्टर्स को देखेंगे तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे कि सूर्य, चंद्रमा, मंगल, इनके कारक क्या हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे कि गुरु के कारक क्या-क्या होते हैं, जो बृहस्पति देव होते हैं उनके कारक क्या-क्या होते हैं, बृहस्पति के कारक। क्योंकि कारक जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कारक का मतलब होता है, ये जैसे मैं अपनी पुरानी videos में भी आपको बता चुका हूं कि कारक का मतलब होता है कि वो चीजें जो उन ग्रहों से देखी जाती हैं, यानी किसी चीज को पाने की इच्छा हो तो किस ग्रह को देखें, ये सब चीज जानने के लिए बहुत जरूरी है कि उन ग्रह के कारकों को जानना। जैसे हम जानना चाहते हैं कि धन मिलेगा या नहीं, हम जानना चाहते हैं कि ज्ञान मिलेगा या नहीं, हम जानना चाहते हैं कि संतान मिलेगी या नहीं, तो कैसे जाने इस चीज को? तो इसको जानने का तरीका सिर्फ यही होता है कि हमें यह मालूम चलना चाहिए कि धन देने वाला ग्रह कौन सा है, संतान देने वाला ग्रह कौन सा है, पुत्र देने वाला ग्रह कौन सा है, शिक्षा देने वाला ग्रह कौन सा है, पराक्रम देने वाला ग्रह कौन सा है। अगर हमको ये मालूम होगा तो ये सब चीजों के बारे में हम बड़े आराम से समझ सकेंगे। हम अपनी कुंडली देख के समझ सकेंगे कि मंगल हमारा स्ट्रांग है या मंगल हमारा कमजोर है, पीड़ित है, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है, तो हमें पराक्रम की कमी महसूस होगी। अगर मंगल हमारा अच्छे ग्रहों में बैठा है, अच्छे ग्रहों से ग्रस्त है, तो मंगल हमारा स्ट्रांग होगा, तो पराक्रम की हमारे पास बहुतायत होगी, हमारे पास एनर्जी की बहुतायत होगी। तो इस तरीके से सब चीजें जो होती है, ग्रहों के कारक का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि ग्रहों के कारक अगर आपको मालूम हो तो उससे आपको ये सब चीज मालूम पड़ जाती है कि इस वस्तु के लिए या इस चीज के लिए हमें इस ग्रह के पास जाना है। बृहस्पति को अगर दो चीजों का कारक बोले, अगर खाली दो चीजों का कारक बोले, तो ज्ञान का कारक है, दूसरा वसा का कारक है, फैट वसा का कारक होता है बृहस्पति, और ज्ञान का कारक होता है। लेकिन उसके अलावा बहुत सारे कारक हैं, बहुत सारी चीजें बृहस्पति से देखते हैं। जैसे मैं आपको कुछ बताता हूं एग्जाम्पल के लिए, आल्दो जैसे मैं आपको हर बार क्लास में कहता हूं कि उत्तर कालामृत किताब है, जगन्नाथ भसीन जी की कालिदास विरचित किताब है वो, उस किताब को देखिए, उसमें जो काला कारक दिए हुए हैं ग्रहों के, वो अपने आप में संपूर्ण कहे जा सकते हैं। लेकिन शास्त्रों के अनुसार, पुराने जमाने के अनुसार वो कारक थे। आज उन चीजों में से कुछ चीजें समाप्त हो गई हैं तो या उनका नाम बदल गया है, तो उसके हिसाब से अब कारकों को हम लोगों ने थोड़ा लिमिटेड वे में बना दिया है। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कारक लिख दिए हैं, लेकिन ये अपने आप में संपूर्ण नहीं है, इसके अलावा भी कारक हो सकते हैं। तो हम पहला कारक हमारा होता है ज्ञान। बृहस्पति ज्ञान का कारक है। बृहस्पति किसी का स्ट्रांग हो, किसी का अच्छा हो, कुंडली में अच्छी जगह प्लेस्ड हो, अच्छे ग्राउंड से दृष्ट हो, तो बृहस्पति ज्ञान देता है। बृहस्पति ज्योतिष का कारक भी है। बृहस्पति अगर अच्छा है तो ज्योतिष की नॉलेज होती है। बृहस्पति धन का कारक भी है। देखिए यहाँ पे धन की बात हो रही है। धन मीन्स इतना धन कि आप आराम से अपनी जिंदगी बसर कर सकें। उस धन का कारक बृहस्पति होता है कि आप आराम से अपनी जिंदगी बसर कर सकें। अब कोई कहता है नहीं साहब मुझको तो बिल्कुल धन चाहिए, विपुल धन चाहिए मुझको, तो मतलब दुनिया भर की लग्जरी मेरे पास हो, सब कुछ मेरे पास हो, तो उसके लिए शुक्र के पास जाना पड़ेगा। विपुल धन का कारक शुक्र है। तो अभी हम यही कहना चाह रहे हैं कि धन का कारक गुरु है। जीवन को अच्छी तरह से जीने के लिए, आनंदमय रूप से जीने के लिए जितना धन आपको चाहिए वो गुरु देता है। संतान का कारक गुरु है, संतान गुरु देता है। गुरु की दशा हो या गुरु अच्छा बैठा हो कुंडली में तो संतान की प्राप्ति होती है और अच्छी संतान की प्राप्ति होती है। मोटापे का कारक गुरु है। जैसे मैंने कहा कि वसा का कारक गुरु है, तो इस तरह से मोटापे का कारक भी गुरु है। अगर गुरु बिगड़ा हुआ हो तो इंसान के शरीर में मोटापा ज्यादा होता है, वसा की मात्रा ज्यादा होती है। मंत्री का कारक गुरु है। मंत्री से मतलब क्या है यहाँ? मंत्री से मतलब ये नहीं कि कोई पॉलिटिशियन मंत्री है या कुछ है, मतलब कोई भी ऐसी पोस्ट जो एडवाइजरी हो, जो कंपनी को एडवाइस करने वाली पोस्ट हो या किसी ऑफिस को एडवाइस करने वाली पोस्ट हो, एडवाइजरी पोस्ट को हम लोग मंत्री कह, कहते हैं कि ये कंपनी के सीईओ को, कंपनी के चेयरमैन को, या खुद आप भी अपने बॉस को अगर एडवाइजरी पोस्ट पर हैं, बॉस के एडवाइजरी टेक्निकल सेक्रेटरी हैं, तो आप भी, तो वो सब चीजें बृहस्पति से देखी जाती है। एडवाइजरी जितनी भी चीजें, मंत्री पद वगैरह जो है, क्योंकि ग्रहों के मंत्रिमंडल में बृहस्पति को मंत्री कहा गया है, शुक्र को भी मंत्री कहा गया है, तो बृहस्पति से मंत्री की कल्पना भी होती है, मंत्री भी बृहस्पति का कारक होता है। कोई इंसान बहुत अच्छा एडवाइजर बनेगा या नहीं, कोई इंसान बहुत अच्छा सलाहकार बनेगा या नहीं, अगर बृहस्पति उसका अच्छा है तो जाहिर है कि वो बहुत अच्छा एडवाइजर और बहुत अच्छा सलाहकार बन सकता है। रतन व्यापारी, रत्नों का व्यापारी, जो जितने भी रत्न हैं, पुखराज है, नीलम है, पन्ना है, ये जितने भी रत्न हैं, इनके व्यापारी के लिए जुपिटर बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। अगर जुपिटर स्ट्रांग है तो ऐसे लोग बहुत अच्छे होते हैं व्यापारी। और बुध में अगर आप देखें, बुध का मैंने आपको दिखाया था इससे पहले, बुध में अगर आपने देखें तो बुध में रत्नों की जांच करने वाला, दोनों में डिफरेंस है, एक रत्नों का व्यापारी है, एक रत्नों की जांच करने वाला। जो रत्नों की जांच करने वाला होता है वो बुध उसका अच्छा होना चाहिए।
तो हम ऐसे इंसान को अपनी बिजनेस में एम्प्लॉय करें जिसका बुध अच्छा हो, अगर हमारा बिजनेस रत्न का है। और रत्नों का व्यापारी कौन अच्छा होता है? वो गुरु वाला होता है। तो ये ध्यान देने वाली चीजें इसके अंदर है। पति का कारक गुरु होता है। स्त्री की स्त्री की कुंडली में पति का कारक भी गुरु ही होता है और पुरुष की कुंडली में पत्नी का कारक शुक्र होता है। ये हम सब लोग जानते हैं। तो स्त्री की कुंडली में पति का कारक गुरु होता है। लीवर का कारक भी गुरु है, पेट से संबंधित है। दान धर्म का कारक गुरु होता है। जितने भी दान, जितने प्रकार के दान हमारे होते हैं, वो सारे दान हमारे या जितने भी धार्मिक कार्य होते हैं वो सारे गुरु के अंडर में हमारे आते हैं। उत्तर दिशा को सूचित करता है गुरु। अगर गुरु अच्छा हो, गुरु बढ़िया बैठा हो, आपका दसवें भाव में भी अच्छी तरह से बैठा हो, तो उत्तर दिशा में अगर आप नौकरी करें या उत्तर दिशा में अपना बिजनेस स्टार्ट करें तो आपको सफलता प्राप्त होने की पूरी पूरी उम्मीद होती है। सात्विक गुरु सात्विक है। ग्रहों में भी सात्विक तामसिक ग्रह ऐसे हैं, हमारे राजसिक ग्रह भी हैं, जैसे शुक्र हमारा राजसिक ग्रह है, इसी प्रकार से गुरु और सूर्य हमारे सात्विक ग्रह कहलाते हैं। दूसरों के विचारों को भाप जाना, जिनका गुरु स्ट्रांग होता है ऐसे लोगों की सिक्स सेंस बहुत तेज होती है। वो दूसरे के विचारों को बहुत जल्दी समझ जाते हैं कि ये क्या कहना चाहता है और ये क्या करना चाहता है। तो सिक्स सेंस ऐसे लोगों की बहुत स्ट्रांग होती है। तो जिनका बृहस्पति अच्छा हो तो आप कह सकते हो कि भाई आपकी सिक्स सेंस होगी वो बहुत अच्छी होगी, आप दूसरों के विचारों को भाप जाएंगे। वात और कफ का कारक है। कफ का कारक मेनली वात का कारक भी आता है, आकाश तत्व भी है ये, तो वात और कफ दोनों का कारक है। जितने भी वात और कफ से होने वाले दोष हैं वो आपको गुरु से प्राप्त होते हैं। मूर्ति स्थापना, मूर्ति स्थापना का क्या मतलब हुआ? मंदिरों में मूर्ति स्थापना करते हैं तो बड़ी पूजा होती है, यज्ञ होते हैं, हवन होते हैं, उसके बाद मूर्ति की स्थापना की जाती है, तो उसका कारक भी गुरु है। तो गुरु को देख के, गुरु का स्ट्रांग देख के, गुरु का दिन देख के ही आप मूर्ति की स्थापना करें तो आपकी मूर्ति स्थापना बहुत अच्छी हो जाती है। कानून का कारक गुरु है, जोड़े हुए धन का कारक गुरु है। धन का तो मैंने बता ही दिया आपको, कारक गुरु है। पुरोहित का कारक गुरु, जो पंडित होते हैं, पांडित्य होते हैं, पंडिताई करने वाले लोग होते हैं, वो सब का कारक भी गुरु ही होता है। परामर्शी, ये दिया मैंने आपको, जैसे पहले मंत्री था, इसी प्रकार से परामर्शी है, एडवाइजर है, एडवाइजर है, सलाहकार है, परामर्श अच्छा करते हैं, परामर्श अच्छा देते हैं ये लोग जिनका बृहस्पति अच्छा होता है। बड़े भाई का कारक भी बृहस्पति है। जो छोटे भाई बहन हम देखते हैं वो मंगल से देखते हैं, छोटा भाई हम मंगल से देखते हैं, बड़ा भाई हम, बड़े भाई बहन हम बृहस्पति से देखते हैं। छोटे भाई बहन हम तीसरे भाव से देखते हैं, बड़े भाई बहन हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं। ग्रंथ का पठन, जितने भी ग्रंथ हैं, चाहे वो पुराण हो, चाहे वेद हो, चाहे और आपकी टेक्स्ट बुक हो, जो उनका पठन है, गुरु अच्छा है तो आप उनका पठन अच्छा करेंगे, आप उनकी नॉलेज बहुत अच्छी ले सकेंगे, आप में उनकी नॉलेज बहुत अच्छी होगी, आप दान अच्छा कर सकेंगे। फलदार वृक्ष, फलदार वृक्ष का क्या मतलब है कि गुरु अगर आपकी कुंडली में स्ट्रांग नहीं है, गुरु पीड़ित है और गुरु की वजह से कोई प्रॉब्लम हो रही है आपकी कुंडली में, कोई पंडित जी आपसे कहते हैं कि भाई गुरु आपका बहुत पीड़ित है और गुरु की वजह से प्रॉब्लम है, तो ऐसा इंसान अगर फलदार वृक्ष लगाए तो गुरु शांत हो जाते हैं और गुरु के अच्छे रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। पुत्र का कारक गुरु है, ये तो हमने बताया कि संतान का कारक गुरु है, पुरस्कार का कारक गुरु है, जो भी रिवार्ड मिलते हैं, अवार्ड मिलते हैं, पारितोषिक मिलते हैं, उनका कारक भी गुरु ही होता है। तो ये थे कुछ गुरु के कारक जो हमने आपको बताए। आशा करते हैं आपको समझ में आए होंगे बिल्कुल ठीक से। कोई चीज समझ में ना आई हो तो कमेंट्स करके आप पूछ सकते हैं। और इसके अलावा आपको एक जरूरी सूचना देनी है कि हम अपनी क्लास एडवांस astrology की स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा इफेक्टिव मैच मेकिंग के नाम से भी हम अपनी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं कि कैसे कुंडली मिलाई जाती है, उसके लिए भी दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।